Hello everyone, welcome to Profound Education. आज की इस वीडियो में हम Differential Calculus का chapter number two, simple application of differential calculus, ये चैप्टर नंबर टू है एंड चैप्टर नंबर वन हमने कंप्लीट कर लिया था ब्लॉक थ्री के लिए और आज की इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट ये है कि हम इसको चैप्टर की जो हेडिंग है वो है simple application of differential calculus. Differential calculus के लिए आपने जो यूनिट वन में देखे थे टॉपिक्स वो limits के थे एंड Derivatives थे। तो limits and continuous हो गया साथ में और Derivatives, यही सब हम कर रहे थे और उन्हीं Derivatives के लिए बहुत सारे मेथड्स हमने देखे थे, जिस तरीके के फंक्शंस होंगे उस अकॉर्डिंग आपने चेन रूल, क्वोशेंट रूल का अप्लाई करके डेरिवेटिव फाइंड आउट करना। तो बेसिकली हमारे पास limits, कंटिन्यूअस एंड Derivatives के टॉपिक था। तो ये सब Differential Calculus में आपने कवर किया। आज की इस वीडियो में हम यूनिट टू में इन्हीं Differential Calculus की application की बात करेंगे। अब application क्या होती है? अगर कोई कॉन्सेप्ट आपको आता है तो वो कॉन्सेप्ट वो कहीं इंप्लीमेंट होता है, इसीलिए वो कॉन्सेप्ट डिराइव हुआ है। तो बेसिकली जो Differential Calculus है ये इसकी इंप्लीमेंटेशन कहाँ पर है, इसका कहाँ यूज है, वो आप इस तरीके के चैप्टर में कवर करने वाले हैं। तो ये application आपको बताएगा Differential Calculus के लिए। तो लास्ट चैप्टर में हमने dy by d x find out करना सीखा था कि Derivatives आप कैसे फाइंड आउट करते हो, एंड ये dy by d x हम dy by d x क्या रिप्रेजेंट करता है, तो ये रिप्रेजेंट करता है derivative of y with respect to x, यही होता है derivative dy by d x। And जो डिटरमाइन करता है, determines the rate of change of y with respect to x। तो जैसा मैंने आपको बताया कि आप यहाँ पर Differential Calculus की application पढ़ने वाले हैं। ये जो डेरिवेटिव है यही Differential Calculus में हमने निकालना सीखा था। तो ये dy by D x जो है ये यहाँ पर दो वेरिएबल्स है, y and x variable है, एक वेरिएबल हमारा दूसरे के डिपेंडेंट है। तो इस केस में जब भी दो वेरिएबल्स होंगे, मतलब कि दो वेरिएबल्स होने का मतलब होता है दो अलग-अलग क्वांटिटीज का होना, तो हम उनको रिप्रेजेंट करते हैं the rate of change of y with respect to x। अब rate of change क्या होता है? Rate of change होता है how fast is something changing, कि कोई चीज किस तेजी से चेंज हो रही है, बदल रही है। अब अगर हम बात कर रहे हैं अभी इस वीडियो में हम देख रहे हैं तो आपका टाइम यहाँ पर जा रहा है, आप अपना वीडियो में इस टाइम देंगे, डिवोट करेंगे अपना टाइम, तो आप अपना स्किल्स पे काम कर रहे हैं, साथ साथ आपका जो डिपेंडेंट है वेरिएबल वो टाइम भी है। तो टाइम के साथ साथ जैसे जैसे आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे तो वहां पर आपके स्किल्स भी डेवलप्ड होंगे। तो ये दो वेरिएबल्स मैं अभी एक बात कर रही हूँ एज अ मैंने इस वीडियो के कॉन्सेप्ट से ही उठाया है। तो अगर आप देखेंगे तो स्किल्स भी आपकी डेवलप हो रही है मैथ्स के लिए और आपका टाइम भी आप डिवोट कर रहे हो, तो ये चेंज हो रहा है। तो rate of change कि कोई चीज कितनी तेजी से चेंज हो रही है, तो वो हम यहाँ पर d y by d x की फॉर्म से फाइंड आउट करते हैं, जिसको d y by d x को आप rate of change of y with respect to x बोलते हैं। अब विद रिस्पेक्ट टू एक्स आप समझिए, मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ वीडियो देखने की, तो आप वीडियो अभी देख रहे हैं अगर, तो टाइम आपका जा रहा है, तो टाइम के रिस्पेक्ट में आपकी स्किल्स डेवलप हो रही है, इंक्रीज हो रही है। तो ये दो वेरिएबल्स हो गए। अगर हम टाइम हमारा बढ़ रहा है साथ साथ ही, तो आपकी स्किल्स भी इंप्रूव हो रही है। तो यही जो dy by D x है, हम इसको rate of change भी बोलते हैं। तो ये rate of change ही है जो हम किसी फंक्शन को डिफरेंशिएट करके फाइंड आउट करते हैं। ये हमने आज इस वीडियो में अभी तक देखा। अब आगे स्टार्ट करते हैं। यहां मैंने ब्रैकेट में लिखा हुआ है डिस्टेंस, वॉल्यूम, प्रेशर एटसेट्रा। अब डिस्टेंस क्या होगा, वॉल्यूम क्या होगा, प्रेशर क्या होगा, एटसेट्रा क्या होगा, ये सब आपको मालूम है। डिस्टेंस ट्रैवल किया है यहाँ से वहां अगर हम गए हैं तो वहां तक का क्या डिस्टेंस होगा, एक किलोमीटर है, दो किलोमीटर है, ये हमारा डिस्टेंस होता है। एंड वॉल्यूम क्या होगा, ये जो पेन है इस पेन ने एयर में कितना जगह, कितनी स्पेस कंज्यूम किया हुआ है, वो हमारा वॉल्यूम होता है। एंड ऐसे ही अकॉर्डिंगली प्रेशर। तो rate of change मैंने बताया कि dy by D x आपका rate of change है, एंड किसके रिस्पेक्ट में क्या निकालना होता है वो डिपेंड करता है क्या क्वांटिटीज है या क्या वेरिएबल्स है। अब एक, एक एग्जाम्पल के हेल्प से समझते हैं थोड़ा और। ये आपकी बुक में एग्जाम्पल गिवन है, let S be the distance of a particle. ये पार्टिकल है या कोई वस्तु कह लीजिए, from origin at a time t. एक एस नाम का डिस्टेंस है, जैसे एस की जगह हो सकता है वन किलोमीटर, टू किलोमीटर या वन मीटर। तो ये एक डिस्टेंस है एस, जिसको हम वेरिएबल एज अ ले रहे हैं यहाँ पे एस को। तो ये डिस्टेंस, इस वेरिएबल की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, हम यहाँ पर इसको एस मान रहे हैं। और derivative ds by D T हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है स्पीड को, which is a rate of change of distance with respect to time t. अब हमारा स्पीड क्या होती है, स्पीड अगर हम कैलकुलेट करें इसके लिए तो आपको, अ, डिस्टेंस गिवन है, आपको टाइम गिवन है, तो स्पीड होता है speed is equals to distance upon में टाइम। तो अगर मैं इस पार्ट को डिफ्रेंशिएट कर लूं तो मेरे पास आ जाएगा rate of change of distance with respect to time t, करके फाइंड आउट होगा। तो इसलिए हमने d की जगह पर s को रिप्लेस किया, क्योंकि जो डिस्टेंस है वो हमने s माना है एंड टाइम जो है वो t है, तो कैपिटल T की जगह मैंने स्मॉल t रिप्रेजेंट कर दिया।
तो रिप्लेस करने के बाद ये कुछ इस तरीके से लिखा जा सकता है ds by d t. Now speed which is the rate of change of distance with respect to time t. तो ये हमारा जो चेंज आ गया है ये है the rate of change of distance with respect to time t. अभी तक हम इसको बोलते रहे ds by dt, लेकिन हम यहाँ पर अभी एक application की बात कर रहे हैं कि एक application है, एक इम्प्लीमेंटेशन है कि आप कहाँ पर आपने कैसे डेरिवेटिव का यूज करके rate of change find out किया डिस्टेंस और टाइम के लिए। तो इसके लिए क्या किया आपने, आपको गिवन जो था पार्ट उसके लिए rate of change कैसे फाइंड आउट किया, उसको डिफ्रेंशिएट करके। तो यहाँ पर जब भी rate of change आपको फाइंड आउट करना होगा, ये जो आप देख रहे हैं अभी स्ट्रिंग, ये राइट rate of change, ये हम बहुत जगह पर यूज करने वाले हैं। तो आगे जितने भी आने वाले क्वेश्चंस हैं उनमें हम rate of change करने वाले हैं। नाउ अब हम एक एग्जाम्पल देखेंगे। A spherical balloon is being inflated at the rate of 900 cubic centimetres per second. अब यहाँ पर आपको पहले देखना है कि एक स्फेरिकल बैलून है जो बढ़ रहा है, मतलब उसका वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है। अगर एक बैलून अगर मैंने अभी फुलाना शुरू किया है तो वो यहाँ पर है, then कुछ टाइम बाद वो इतना बड़ा बढ़ जाएगा। तो इस केस में हम यही बात कर रहे हैं कि उसका वॉल्यूम बढ़ता है, हवा में जो वो स्पेस ले रहा है वो हमारा वॉल्यूम होता है, तो वॉल्यूम उसका बढ़ेगा। अब वो कैसे बढ़ रहा है, 900 क्यूबिक सेंटीमीटर्स पर सेकेंड से, इतनी तेजी से पर सेकेंड के हिसाब से इतना तेजी से ये हमारा इसका वॉल्यूम बढ़ रहा है। How fast is the radius of the balloon increasing, कितनी तेजी से उसका रेडियस बढ़ रहा होगा जब रेडियस है 15 सेंटीमीटर। अब मान लो कि हमारा जो बैलून है वो ऑलमोस्ट बढ़ चुका है, तो 15 सेंटीमीटर उसका यहां तक आया रेडियस, तो रेडियस उसका 15 सेंटीमीटर है, तो उस केस में हमारा रेडियस कितनी तेजी से बड़ा होगा, कितनी तेजी से बड़ा होगा, तो how fast, हमें उसकी तेजी फाइंड आउट करनी है। तो इस केस में हमें रेडियस के लिए डिफ्रेंशिएट करना होगा। तो रेडियस के लिए डिफ्रेंशिएट करने से पहले मैं आपको जरा ये जो गिवन पार्ट है उसको भी समझा दूं। 900 क्यूबिक सेंटीमीटर्स पर सेकेंड। अब अगर आप देखोगे, एक आपको बात ध्यान रखनी है कि जितनी भी यूनिट्स होती हैं उनके लिए क्या-क्या मेजरमेंट हम लेते हैं, जैसे कि वॉल्यूम को हम क्यूबिक सेंटीमीटर में कहते हैं, तो क्यूबिक सेंटीमीटर्स। अब ये भी बढ़ रहा है, is being inflated at the rate of, तो रेट ऑफ ऑलरेडी यहाँ पर गिवन है आपको, तो रेट ऑफ जहां भी लग जाएगा आपको ध्यान रखना है कि उस केस में वो डिफ्रेंशिएट की हुई टर्म है। तो यहाँ पर 900 क्यूबिक सेंटीमीटर साथ में क्या बात कर रहे हैं, टाइम की, तो टाइम हमारा है सेकेंड्स में और साथ में मिला दिया तो ये वॉल्यूम और टाइम हमारा साथ में बन जा रहा है 900 क्यूबिक सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो ये जो गिवन पार्ट है रेट ऑफ क्या, वॉल्यूम का rate of change with respect to time t, क्योंकि टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज हुआ है। तो रेट ऑफ वॉल्यूम यहाँ पर अगर आप देखोगे डिफ्रेंशिएट यहाँ पे आपको गिवन, तो रेट ऑफ हमें 900 क्यूबिक सेंटीमीटर्स पर सेकंड गिवन है। आपको यहाँ पर गिवन पार्ट में बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। अगर रेट ऑफ यहाँ पर गिवन है तो उसका मतलब कि क्यू जो वॉल्यूम है वो डिफ्रेंशिएट हुआ हुआ है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। मैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि पर सेकंड है। तो D V by D T आपको गिवन है 900 क्यूबिक सेंटीमीटर्स, लेकिन यहाँ रेडियस में कोई रेट ऑफ नहीं यूज किया हुआ, तो इस केस में हम इसको एज अ वेरिएबल are मानकर काउंट कर लेंगे 15 सेंटीमीटर। तो r is equals to 15 centimetre. इससे पहले लेट कर लीजिए r be the radius and v be the volume of the balloon at instant t। तो एट टाइम t के लिए हमने वॉल्यूम और रेडियस फाइंड आउट कर लिया as a variable r, v and t। अब इसके बाद आपने गिवन पार्ट को ध्यान से फाइंड आउट करके, जैसे मैंने आपको बताया कि क्या ट्रिक्स होती हैं कि कैसे हमें पता चलेगा कि कौन सा डिफ्रेंशिएट किया हुआ पार्ट है एंड कौन सा डिफ्रेंशिएट किया हुआ नहीं है। तो रेट ऑफ यहाँ था तो इसलिए, और साथ में जो हमारी यूनिट्स है क्यूबिक सेंटीमीटर पर सेकेंड, हमें ये बता रही है कि वॉल्यूम और सेकेंड्स का साथ में कैलकुलेशन हुई है तो, और साथ में आगे रेट भी लगा हुआ है, तो रेट ऑफ के साथ में हम इसको डिफ्रेंशिएट करके लिखेंगे। अब हमें फाइंड आउट जो करना है वो रेडियस के लिए डिफ्रेंशिएशन हमें फाइंड आउट करना है, तो rate of change radius with respect to time t हमें फाइंड आउट करना है। अब स्फेरिकल के लिए, स्फेरिकल बैलून के केस में कुछ फॉर्मूलाज आपको ध्यान रखने हैं एंड मैं फॉर्मूलाज पहले नहीं बताने वाली हूँ। जैसे जैसे हम क्वेश्चंस कवर करेंगे उस क्वेश्चन में क्या फॉर्मूला यूज होगा वो मैं आपको बताऊंगी सीधा, एंड उनको आप साथ में सेपरेटली आप लिखते रहिए और उनको ज़रूर ध्यान में रखें, क्योंकि एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत सिंपल आते हैं लेकिन फिर भी हम कुछ वजह से उनको नहीं कर पाते क्योंकि हमें फॉर्मूला याद नहीं होता है, तो ध्यान रखें। अब गिवन पार्ट हमारे पास ये होता है कि स्फेरिकल बैलून के लिए वॉल्यूम ऑफ स्फीयर का फॉर्मूला होता है four by three pi r cube. Four by three हमारे पास ये एक, ये हमारे पास क्या है, स्केलर है, एंड ये पाई, पाई भी एक स्केलर या कांस्टेंट आप कह सकते हैं, जिसकी वैल्यू 3.14 या 22/7 होती है, और ये आर क्यूब जो है ये हमारा वेरिएबल है एंड ये v है। तो अब सबसे पहले v equals to four by three pi r cube लिख लेते हैं। अब जो गिवन पार्ट है dv by dt है, तो अगर मुझे dv by dt के लिए 900 पुट करना है इसमें गिवन में, तो पहले मुझे इसको डिफ्रेंशिएट करना होगा किसके रिस्पेक्ट में, t के रिस्पेक्ट में, क्योंकि गिवन जो है वो dv by dt है और जो हमें फाइंड आउट भी करना है वो dr by dt है। एंड मैंने आपको बता दिया है कि dr by dt हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि अगर हम रेडियस के बढ़ने की बात कर रहे हैं तो वो टाइम के रिस्पेक्ट में बढ़ेगा और गिवन भी जो है वो सेकेंड्स में है आपको वॉल्यूम, तो वो भी टाइम के रिस्पेक्ट में बढ़ रहा है वॉल्यूम। तो पूरे इस इक्वेशन को हमेशा आपको यही करना है, जो आपको गिवन होगा उसके लिए फॉर्मूला यूज करना होगा, देन फिर उसको डिफ्रेंशिएट करना होगा। तो डिफ्रेंशिएट करेंगे उस according both sides with respect to t, d v by d t आ जाएगा इज इक्वल्स टू, इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, ये तो पूरा scalar part as it is यहाँ रहेगा, r cube, r cube differentiate अगर होगा, एक अलग वेरिएबल है ये, लेकिन डिफ्रेंशिएशन के लिए हमारे पास क्या है, d v by d t है, ये दो अलग अलग वेरिएबल। तो जब भी तीन वेरिएबल्स होंगे, तो मैंने आपको बताया था कि तीन अलग अलग जब भी यूनिट्स होंगी तो उस केस में हमें चेन रूल यूज करना होता है, जिसे हम कंपाउंड फंक्शन कहते हैं। तो एक तरह से ये कंपाउंड फंक्शन है। अगर हम t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं और राइट हैंड साइड में कोई t नहीं है और जो वेरिएबल है उसको अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे ताकि वो t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट हो पाए। तो d r cube by d r लिखेंगे into d r by d t. तो d r cube, r cube differentiate होगा x की पावर n के लिए, एन x की पावर n माइनस वन लिखा जाएगा तो ये हो जाएगा three r square and d r by d t मैंने इसलिए डिफ्रेंशिएट किया तो ये एज इज लिखा जाएगा। चेन रूल के according d r by d t हमने क्यों लिखा ताकि टी की रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं एंड ये फंक्शन तब तक डिफ्रेंशिएट होता रहेगा जब तक हमें नीचे टी ना मिले। तो टी हमने अगले स्टेप में इसको लिख लिया डिफ्रेंशिएट करने के बाद। नाउ अब हम पुट कर लेंगे जो जो हमें गिवन है। D v by D t की जगह पर हम 900 पुट कर सकते हैं एंड are की जगह पर हम पुट कर सकते हैं 15 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान रखनी है, जैसे मान लो ये वॉल्यूम जो गिवन था 900 क्यूबिक सेंटीमीटर में गिवन था, तो ये भी सेंटीमीटर में है, ये भी सेंटीमीटर है। मान लीजिए अगर ये मीटर में होता, ये सेंटीमीटर में होता, तो हमें उस अकॉर्डिंग यूनिट्स में फिर कन्वर्जन भी करना पड़ता। तो वो हम आगे की वीडियोस में देखेंगे अगर हमें ऐसा कोई क्वेश्चन मिलता है तो। लेकिन अभी के लिए सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर में ही है रेडियस भी गिवन, तो हम उसको डायरेक्टली वैसा ही पुट कर लेंगे। तो पुट करने के बाद हम यहाँ लिख रहे हैं given d y d v by d t is equals to 900 centimetre cube. Cubic centimetre को हम ऐसे डिनोट करते हैं, सेंटीमीटर क्यूब पर, पर मतलब कि oblique seconds, and r is equals to 15 centimetre. अब इसका आगे देखते हैं सॉल्यूशन। तो आगे के सॉल्यूशन में d v by d t is equals to इस तरीके से मैंने पुट कर लिया 900 एंड यहाँ पर 15 का स्क्वायर। नाउ 15 का स्क्वायर हो जाएगा इंटू 15 इंटू 15 हम यहाँ लिख लेते हैं, एंड पाई की जगह पर मैंने इसको 22/7 लिख लिया है। अब बुक में जो आंसर है वो पाई एज इज रखा हुआ है उन्होंने और रिप्लेस नहीं किया उसको, 22/7 या 3.14 नहीं पुट किया उन्होंने। तो इन दोनों में से कोई भी वैल्यू आपकी पाई आप रिप्लेस कर सकते हो, 22/7 या फिर 3.14। तो मैंने यहाँ पर 22/7 पुट कर लिया है और सबको मल्टीप्लाई के साथ लिख लिया है। अब यहाँ आप देखोगे जैसे आपने सारी टर्म्स पुट कर ली है तो वेरिएबल वाला पार्ट जो है वो d r by d t है, जो हमें फाइंड आउट ही करना है। क्वेश्चन में बोलता है कि how fast the radius of the balloon increasing तो कितनी तेजी से रेडियस बढ़ रहा है जब रेडियस जो पहुंच गया वो 15 सेंटीमीटर है। ये rate of change है, मतलब कि इतना चेंज इतनी तेजी से बढ़ रहा है, ये डिफ्रेंशिएट होकर हमने इसको लेफ्ट हैंड साइड में लिख लेना, बाकी जो कैलकुलेशन वाला पार्ट है उनको साथ में। तो ये मल्टीप्लाई में है सारे, तो ये नीचे डिवाइड में आ जाएंगे एंड ये जो है सेवन ये इसके साथ मल्टीप्लाई में आ जाएगा। तो इस अकॉर्डिंग 900 इंटू सेवन एंड डिवाइड में four into twenty two into fifteen into fifteen. Now अब मैंने इनको सॉल्व कर लिया साथ में, तो ये हो जाएगा 0.32 सेंटीमीटर पर सेकेंड। अब मैं यहाँ पर सेकेंड क्यों लिख रही हूँ, क्योंकि हमें क्वेश्चन में D R by D T आ गया है, तो D R by D T, अब यूनिट जो है ना, ये जो मेजरमेंट आपको करनी है यूनिट को लेकर, वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही कर लेनी है। आपको आर गिवन है सेंटीमीटर में, डिवाइड में है टी और टी गिवन है सेकेंड्स में, तो इसलिए ये सेंटीमीटर पर सेकेंड आ गया। और या तो आपको ध्यान रखना है कि जो इंक्रीजिंग हमारा ये हो रहा है रेडियस, वो टाइम के रिस्पेक्ट में हो रहा है, तो जो ये यूनिट्स का लगाना बहुत ज़रूरी है कि 20 सेंटीमीटर पर सेकेंड ये आया, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप नहीं लगाएंगे ये तो आपका मार्क इसमें कट जाएंगे एंड ये एग्जामिनर ज़रूर काटता है एग्जाम में मार्क्स, तो ध्यान रहे एंड में आंसर आ जाएगा तो उसको अपने यूनिट्स में लिखना ना भूलें। अब हम फाइनल आंसर लिख लेंगे, thus the radius is increasing at the rate of 0.32 centimetre per second. तो इतने रेडियस के रेट के साथ वो बैलून बढ़ रहा है। आज की वीडियो में इतना ही क्वेश्चन, बाकी आगे हम थोड़ा और एलैबोरेटिव वे में देखेंगे क्वेश्चंस को, तो इसलिए ये जो वीडियो है थोड़ी लेंदी होगी।
अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई है तो लाइक करें, हमारी आगे आने वाली वीडियोस में अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें और दोस्तों अगर आपके कुछ सजेशंस हैं तो हमें कमेंट करें। Thank you.